हलो गाइज उन्हों बात करेंगा मैं SDFC Life की बारे में जैसा कि आप देख सकते हैं इसके चार्ट को अगर आपको कुछ समझा रहा है तो आप बिल्कुल उस चीज को पहले समझिए देन मैं समझाओंगा आप लोग को आप लोग देख सकते हैं कि आज इसमें 25 पॉइंट के ऊपर की तेजी देखने को मिली है एंड जिसने भी होल्ड किया इस स्टॉक को इसको अच्छा फायदा हो रहा होगा आज लगो लगो है स्टॉक 5% गया सबस उपर था तो अभी क्या करना चाहिए SDFC Life की बारे में वो जा जैसे की 1,2,3,4,5,6,6 बार यह स्टॉक वहां से रिजेक्शन लिया है और यह बड़ा प्रेशर है और आज भी आप देख सकते हैं 600 की लेवल तक गया तो था लेकिन वहां से गिरते-गिरते 595 पे आ गया है वोल्यूम आज काफी अच्छी आई है तो वह एक इंपोर्टन के साथ आपको इसमें दिख रहा होगा आज की जो केंडल है उसको अच्छे से तोड़ा है नीचे से आप देखेंगे यह ट्रैंगल फॉर्मिशन था जिसमें इसको नीचे की लेवल पे सपोर्ट मिल रहा था अगर नीचे की तरफ आता तो वापस यहां पर हम बोल सकते थे कि आपको करनी थी बाइंग बढ़ बहां तक तो गया ही नहीं है तो अभी आपके लिग क्या हो जाएगा अगर आपने बाइंग नहीं किये तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अभी आपको जल्द वाजी बाइंग नहीं करनी है विकोज एक चाहिए होता है कन्फरमेशन 600 का level है अगर यह इसको उपर टिकता है दिन वहाँ पर retest करके अगर उपर चल देगा तो आप उसमें कर सकते हैं buying अल्रडी अगर किसी ने buying किये नीचे के levels पे जो मैंने आप लोगों को बताए हुए थे कि यह पांसो दस पांसो रुपए का एक range है जहाँ आप कर सकते थे भाइब यह बताए है फिस की जो रुपएर एक वाय हैं